हमारे पिता परमेश्वर और पुत्र यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थ्य नाम की महिमा हो। आज हम वचन के मनन के लिए हम पढ़ेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार, उनका बीसवां अध्याय और उनकी दस आयत से लेकर इकतीस आयत तक हम पढ़ेंगे।
यूहन्ना रचित सुसमाचार बीसवां अध्याय। तब ये चेले अपने घर लौट गए, परंतु मरियम रोती हुई कब्र के पास ही बाहर खड़ी रही और रोते-रोते कब्र की ओर झुककर दो स्वर्गदूतों को उज्जवल कपड़े पहने हुए, एक को सिराहने और दूसरे को पैताने बैठे देखा, जहाँ यीशु की लोथ पड़ी थी। उन्होंने उससे कहा, हे नारी, तू क्यों रोती है? उसने उनसे कहा, वे मेरे प्रभु को उठा ले गए और मैं नहीं जानती कि उसे कहाँ रखा है। यह कहकर वह पीछे फिरी और यीशु को खड़े देखा और न पहचाना कि यह यीशु है। यीशु ने उससे कहा, हे नारी, तू क्यों रोती है? किसको ढूंढती है? उसने माली समझकर उससे कहा, हे महाराज, यदि तूने उसे उठा लिया है तो मुझसे कह कि उसे कहाँ रखा है और मैं उसे ले जाऊँगी। यीशु ने उससे कहा, मरियम। उसने पीछे फिरकर उससे इब्रानी में कहा, रब्बूनी, अर्थात हे गुरु। यीशु ने उससे कहा, मुझे मत छू, क्योंकि मैं अब तक पिता के पास ऊपर नहीं गया, परंतु मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह दे कि मैं अपने पिता और तुम्हारे पिता और अपने परमेश्वर और तुम्हारे परमेश्वर के पास ऊपर जाता हूँ। मरियम मगदलीनी ने जाकर चेलों को बताया कि मैंने प्रभु को देखा और उसने मुझसे ये बातें कही। उसी दिन जो सप्ताह का पहला दिन था, संध्या के समय जब वहाँ के द्वार जहाँ चेले थे, यहूदियों के डर के मारे बंद थे, तब यीशु आया और बीच में खड़ा होकर उनसे कहा, तुम्हें शांति मिले। और यह कहकर उसने अपना हाथ और अपना पंजर उनको दिखाए। तब चेले प्रभु को देखकर आनंदित हुए। यीशु ने फिर उनसे कहा, तुम्हें शांति मिले। जैसे पिता ने मुझे भेजा है, वैसे ही मैं भी तुम्हें भेजता हूँ। यह कहकर उसने उन पर फूंका और उनसे कहा, पवित्र आत्मा लो। जिनके पाप तुम क्षमा करो, वे उनके लिए क्षमा किए गए हैं। जिनके तुम रखो, वे रखे गए हैं। परंतु बारहों में से एक व्यक्ति, अर्थात थोमा, जो दिदुमुस कहलाता है, जब यीशु आया तो उनके साथ न था। जब और चेले उससे कहने लगे कि हमने प्रभु को देखा है, तब उसने उनसे कहा, जब तक मैं उसके हाथों में कीलों के छेद न देख लूँ और कीलों के छेदों में अपनी उंगली न डाल लूँ और उसके पंजर में अपना हाथ न डाल लूँ, तब तक मैं प्रतीति नहीं करूँगा।
आठ दिन के बाद उसके चेले फिर घर के भीतर थे और थोमा उनके साथ था और द्वार बंद थे। तब यीशु ने आकर और बीच में खड़ा होकर कहा, तुम्हें शांति मिले। तब उसने थोमा से कहा, अपनी उंगली यहाँ लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ लाकर मेरे पंजर में डाल, और अविश्वासी नहीं, परंतु विश्वासी हो। यह सुन थोमा ने उत्तर दिया, हे मेरे प्रभु, हे मेरे परमेश्वर। यीशु ने उससे कहा, तूने तो मुझे देखकर विश्वास किया है। धन्य वे हैं जिन्होंने बिना देखे विश्वास किया। यीशु ने और भी बहुत चिन्ह चेलों के सामने दिखाए, जो इस पुस्तक में लिखे नहीं गए। परंतु ये इसलिए लिखे गए हैं कि तुम विश्वास करो कि यीशु ही परमेश्वर का पुत्र मसीह है और विश्वास करके उसके नाम से जीवन पाओ।
इन वचनों को जब हम पढ़ते हैं तो हमें यीशु मसीह के पुनरुत्थान के दिन से लेकर आगे कुछ दिनों के, कुछ दिनों तक के प्रभु के अपने चेलों के साथ दर्शन और मरियम मगदलिनी के सामने उसका प्रकट होने की बात को हम पढ़ते हैं। जिस दिन यीशु जी उठा, इस दिन सुबह भोर का अंधेरा था, तभी मरियम मगदलिनी जो प्रभु से बहुत प्रेम करती थी वो कब्र के पास पहुँची और जब कब्र के ऊपर से पत्थर हटा हुआ देखा तो अपने चेलों को साथ लेकर वो पहुँची और उन लोगों ने देखा तो कब्र खाली था और उनके जो कपड़े थे वो वहाँ पर पड़े हुए थे और देखकर वो लोगों ने विश्वास किया। लेकिन पवित्र शास्त्र की इस बात को वो न समझे कि उसे मरे हुए में से जी उठना होगा और वो वहाँ से चले गए चले गए। उनके बाद मरियम मगदलिनी जो वहाँ पर थी वो रोती हुई कब्र के पास खड़ी रही और रोते रोते कब्र की ओर झुककर उसने देखा तो दो स्वर्गदूतों को उसने अंदर देखा। एक जो था वो यीशु मसीह का जो सब रखा था उनके सिरहाने सिर की ओर और, और दूसरे को पैरों की ओर बैठा हुआ देखा। और उन्होंने उससे कहा, मरियम मगदलिनी को कहा कि हे नारी, तू क्यों रोती है? उसने उनसे कहा, वे मेरे प्रभु को उठा ले गए और मैं नहीं जानती कि उसे कहाँ रखा है। उन स्वर्गदूतों ने उनसे कहा, हे नारी, तू क्यों रोती है? और आगे हम पढ़ते हैं कि यह कहकर वो पीछे मुड़ी तो यीशु वहाँ पर खड़े हुए देखा, पर न पहचाना कि वह यीशु है। यीशु ने उससे कहा, हे नारी, तू क्यों रोती है? किसको ढूंढती है? उसने माली समझकर उससे कहा, हे महाराज, यदि तूने उसे उठा लिया है तो मुझे बता कि वह उसे कहाँ रखा है और मैं उससे ले जाऊँगी।
यीशु ने उससे कहा, मरियम। उसने पीछे मुड़कर उसे इब्रानी में कहा, रब्बूनी अर्थात हे गुरु। यहाँ पर हम देखते हैं कि स्वर्गदूतों ने और यीशु मसीह ने जब वो उनके सामने प्रकट हुए तो उनसे, उसने कहा कि हे नारी, तू क्यों रोती है? जब यीशु मसीह को उसने देखा तो प्रभु ने उनसे कहा कि तू क्यों रोती है? जब हम काफ़ी चीज़ों के बारे में हम चिंतित होते हैं, यह मरियम मगदलिनी एक यीशु मसीह को जो कब्र के अंदर रखा था, उनके लिए वो रोती थी और इसीलिए यीशु ने कहा कि क्यों रोती हैं? काफ़ी बार हम हमारे जीवन के अंदर रोते हैं, लेकिन जब यीशु मसीह हमारे सामने प्रकट होते हैं, वह कहता है कि तू क्यों रोता है, तू क्यों रोती है? क्योंकि हमारा उद्धार करता हमारे सामने जब प्रकट होता है, उसने हमारे सारे पापों को, हमारे सारे बोझ को अपने पर उठा लिया है। इसीलिए हमें रोना नहीं है, लेकिन जिसे हम, जिस पर हम विश्वास करते हैं, वो सामने से हमें, वो हमें वो हियाव देता है, हमें वो दृढ़ करता है। और इसीलिए मरियम मगदलिनी को उसने कहा कि तू क्यों रोती है? और उसने कहा कि तू मुझे अब मत छू और तू मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह दे कि मैं अपने पिता और तुम्हारे पिता और अपने परमेश्वर और तुम्हारे परमेश्वर के पास ऊपर जाता हूँ। तब मरियम मगदलिनी ने जाकर अपने चेलों को बताया। तो चेले लोग ने यह बात सुनी तो वो लोग आश्चर्यचकित हो गए। और उसी दिन शाम के समय में, जो सप्ताह का पहला दिन थी, संध्या के समय, प्रभु यीशु मसीह के चेले जो यहूदियों के डर के मारे एक घर में, वो एक घर में बंद थे, वहां पर यीशु प्रकट हुआ और खड़ा होकर उनसे कहने लगा, तुम्हें शांति मिले। और यह कहकर उसने अपना हाथ और अपना पंजर उनको दिखाए। तब चेले प्रभु को देखकर आनंदित हो गए। जो चेले वहां पर घर में थे, वो सब उन बातों को देखकर, यीशु मसीह को देखकर वो आनंदित हो गए और फिर से उनसे कहा, तुम्हें शांति मिले, जैसे पिता ने भेजा है वैसे ही मैं तुम्हें भी भेजता हूँ। यह कहकर उस उन पर फूंका और उनसे कहा, पवित्र आत्मा लो, जिसके पाप तुम क्षमा करो वे उनके लिए क्षमा किए गए हैं, जिनके तुम रखो वे रखे गए हैं। जब चेलों के सामने यीशु मसीह प्रकट हुए और पहला आशीष उसने कहा कि तुम्हें शांति मिले। यीशु मसीह की शांति उसने हमें दी है।
और दूसरा आशीष यह था कि जैसे पिता ने मुझे भेजा है वैसे मैं भी तुम्हें भेजता हूँ। मसीह में मेरे प्रियो, जब यीशु मसीह ने इन वचनों को कहा है कि जैसे पिता ने मुझे भेजा है पृथ्वी पर, वैसे ही मैं भी आपको इस पृथ्वी पर भेजता हूँ। यह कहकर उसने पवित्र आत्मा को पाने के लिए उन्हें आशीष दी और कहा कि तुम पवित्र आत्मा को लो और जिनके पाप तुम क्षमा करो वे उनके लिए क्षमा किए गए हैं। पाप पाप क्षमा करने के लिए उन्हें उन चेलों का अधिकार दिया और उन अधिकार रखने के लिए कहा कि जिनके पाप तू क्षमा करोगे उनके पाप क्षमा हो जाएँगे। यह आशीष हमारे लिए एक अद्भुत आशीष है कि जिसके, जिस लोगों के पापों को हम क्षमा करते हैं वो क्षमा किए जाते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि थोमा उस, उन चेलों के साथ उस दिन नहीं था, लेकिन कुछ दिनों के बाद जब थोमा के साथ आ, आ, जब थोमा जो दिदुमस कहलाता है, जब यीशु आया तो उसके साथ न था। जब अन्य चेले उनके कहने लगे कि प्रभु, हमने प्रभु को देखा है, तब उन, उसने कहा, जब तक मैं उसके हाथों को किलो के छेद से न देख लूँ और किलो के छेदों में अपनी उंगली न डाल लूँ और उसके पंजर में अपना हाथ न डाल दूँ, तब तक मैं विश्वास नहीं करूँगा। थोमा उनके पुनरुत्थान के बारे में अविश्वास करता है कि जब तक मैं उसे न जांच लूँ, अपने हाथों से न देखूँ, हाथों से उसे न छूऊं, जब तक मैं उसके किलो को छेदों में उंगली डालकर न देखूँ, तब तक मैं विश्वास नहीं करूँगा। लेकिन आठ दिन के बाद जब उसके चेले फिर एक घर में थे, तब थोमा उनके साथ था और उसी दिन यीशु मसीह उनके सामने खड़ा होकर कहने लगा, तुम्हें शांति मिले। जब चेलों के सामने यीशु मसीह प्रकट हुए तो पहली आशीष वो देते थे, तुम्हें शांति मिले। और थोमा से कहा कि अपनी उंगली यहाँ लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ लाकर मेरे पंजर में डाल और अविश्वासी नहीं रहे परंतु विश्वासी हो। यह सुनकर थोमा ने उत्तर दिया, हे मेरे प्रभु, हे मेरे परमेश्वर। जब दृश्यमान रीति से यीशु मसीह थोमा के सामने प्रकट हुए और उसने कहा कि अपने हाथ डालकर मुझे जांच ले और अविश्वासु न रहे, तब थोमा ने विश्वास किया और यीशु मसीह ने उससे कहा, तूने मुझे देखा है, क्या इसलिए विश्वास किया है? धन्य है वे जिन्होंने बिना देखे विश्वास किया है। जो बिना देखे विश्वास करते हैं वे धन्य हैं, वे आशीषित हैं।
दूसरा तिमोथी दो तेरह में हम एक प्रभु का एक वचन को हम पढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा है, यदि हम अविश्वास भी हों तो भी वह विश्वास योग्य बना रहता है, क्योंकि वह आप अपना इनकार नहीं कर सकता। यीशु मसीह के बारे में अगर हम अविश्वास अगर मालूम पड़ते हैं, फिर भी वो अपनी विश्वास योग्यता को प्रकट करता है, वो अपने आप से इनकार नहीं कर सकता। उसने कहा, मैं पुनरुत्थान और जीवन में हूँ, जो मुझ पर विश्वास करेगा वो अगर मर भी जाए वो फिर वो जीवित हो जाएगा। यीशु मसीह पुनरुत्थान और जीवन है, वो हमारा जीवन है, वो हमारा पुनरुत्थान, इसलिए हमें उस पर विश्वास करना चाहिए। और बहुत चिन्ह उनके सामने यीशु मसीह ने दिखाए और बहुत ऐसे आश्चर्य कर्म हैं जो इस पुस्तक में नहीं लिखे गए हैं, लेकिन उन आश्चर्य कर्मों को जब हम पढ़ते हैं तो हमें विश्वास करना चाहिए कि यीशु मसीह ही परमेश्वर का पुत्र है। हमें उस पर विश्वास करना चाहिए और उसके उस पर विश्वास करने के द्वारा जो हमें जीवन मिलता है, उस जीवन के हम भागी बन जाएं। और इसीलिए उस पुनरुत्थान के यीशु को, यीशु पर हम विश्वास करें और अनंत जीवन को पाए। हम अविश्वासु न रहे पर उस पर विश्वास करें ताकि हमें अनंत जीवन मिले। और इन वचनों को जब हम पढ़ते हैं तो मरियम मगदलनी को यीशु कहते हैं कि तू क्यों रोती है? हमें रोना नहीं है, लेकिन उस पर विश्वास करना है, उसके पुनरुत्थान के सुसमाचार को बताना है, सुनाना है। और इसलिए जब ऐसा हम करते हैं तो प्रभु हमें धन्य कहता है, और जिन्हें बिना देखे विश्वास किया वो धन्य है। और प्रभु से हम शांति को हमें प्रभु देता है, हमें शांति मिलती है। और इसलिए इस आशीषों से पाने, पाकर हम और भी ज़्यादा से ज़्यादा अपने विश्वास में दृढ़ और मजबूत हो। प्रभु इन वचनों के द्वारा आप सभी को आशीषित करें। आमीन। परमेश्वर के महान और पवित्र नाम की स्तुति हो। आज हम वचन के मनन के लिए पढ़ेंगे नीति वचन उसका तेरहवां अध्याय और उसकी बीस आयत से लेकर पच्चीस आयत तक और चौदहवां अध्याय की एक से लेकर चार आयत तक हम पढ़ेंगे और सुनेंगे।
बुद्धिमानों की संगति कर, तब तू भी बुद्धिमान हो जाएगा, परंतु मूर्खों का साथी नाश हो जाएगा। बुराई पापियों के पीछे पड़ती है और धर्मियों को अच्छा फल मिलता है। भला मनुष्य अपने नाती पोतों के लिए भाग छोड़ जाता है, परंतु पापी की संपत्ति धर्मी के लिए रखी जाती है।
निर्बल लोगों को खेती बाड़ी से बहुत भोजन वस्तु मिलती है, परंतु ऐसे लोग भी हैं जो अन्याय के कारण मिट जाते हैं। जो बेटे पर छड़ी नहीं चलाता, वह उसका बैरी है, परंतु जो उससे प्रेम रखता, वह यत्न से उसको शिक्षा देता है। धर्मी पेट भर खाने पाता है, परंतु दुष्ट भूखे ही रहते हैं। नीतिवचन अध्याय चौदह। नीतिवचन अध्याय चौदह। हर बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है, पर मूढ़ स्त्री उसको अपने ही हाथों से ढा देती है। जो सीधाई से चलता, वह यहोवा का भय मानने वाला है, परंतु जो टेढ़ी चाल चलता, वह उसको तुच्छ जानने वाला ठहरता है। मूढ़ के मुँह में गर्व का अंकुर है, परंतु बुद्धिमान लोग अपने वचनों के द्वारा रक्षा पाते हैं। जहाँ बैल नहीं, वहाँ गौशाला निर्मल तो रहती है, परंतु बैल के बल से अनाज की बढ़ती होती है।
यहाँ पर इस वचनों को जब हम पढ़ते हैं तो हम काफ़ी चीज़ों को सीख सकते हैं अपने जीवन के अंदर। पहली चीज़ है, जो मनुष्य बुद्धिमानों की संगति करता है तो वो भी बुद्धिमान हो जाता है, परंतु मूर्खों का साथी नष्ट हो जाएगा। प्रभु में मेरे प्रिय, जब हम बुद्धिमान मनुष्य के साथ संगति करते हैं, जो अच्छे कामों को करते हैं, जो भलाई के कामों को करते हैं, जिसके पास परमेश्वर का अच्छा ज्ञान है, या जिनके पास भलाई करने की मनसा है, तो ऐसे लोगों से जब हम संगति करते हैं तो हम भी बुद्धिमान हो जाते हैं, परंतु मूर्खों का साथी नष्ट हो जाएगा, ऐसा लिखा है। जब बुरे मनुष्य के संगति करेंगे तो हमारा जीवन नष्ट होता चला जाता है, क्योंकि उनके जीवन के अंदर बुराई की चीज़ें हमें प्राप्त होती है और धीरे-धीरे वो बुराई की जड़ वो हम में भी फैलने लगती है। इसलिए प्रभु का दास हमें कहता है कि अगर तू बुद्धिमानों की संगति करेगा तो तू बुद्धिमान हो जाएगा। इसीलिए जब नए नियम की कलीसिया का उत्थान हुआ, जब पतरस सुसमाचार प्रचार कर रहा था, जब पवित्र आत्मा उन पर उतरा, उन दिनों में जब प्रेरितों के काम दूसरा अध्याय और बयालीस आयत में हम पढ़ते हैं कि जब लोग उनके पास आए, मन फिराने और बपतिस्मा लेने लगे और प्रेरितों की जो शिक्षा थी उनको पाने के लिए लोग इकट्ठे हुए, तो प्रेरितों के काम दूसरा अध्याय और बयालीस आयत में पढ़ते हैं, और वे प्रेरितों से शिक्षा पाने और संगति रखने और रोटी तोड़ने और प्रार्थना करने से लोलीन रहे, उसमें वो लगे रहे। तो अगर हम मसीह में हैं, अगर हम मसीह में हम उन्नति को पाने, पाना चाहते हैं या अच्छे प्रतिफल की हम आ, कामना रखते हैं, तो जैसे शुरू की कलीसिया में जो चीज़ पाई जाती थी वो चीज़ें हमें आ, अपने जीवन के अंदर इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। और वो यह है कि जो लोग पतरस के सुसमाचार के द्वारा उनके पास आए हुए प्रेरितों से शिक्षा पाने और संगति रखने और रोटी तोड़ने और प्रार्थना करने से लोलीन रहे। और इनके प्रति फल रूप में हम देखते हैं कि कलीसिया दिन प्रतिदिन बढ़ती चली गई। एक एक दिन में हजारों लोग प्रभु के पास, प्रभु की कलीसिया में आने लगे। तो इसलिए बुद्धिमानों की संगति रखना, प्रभु के लोगों के साथ संगति रखना, आत्मिक लोगों से संगति रखना हमारे लिए एक बुद्धिमान चीज है। आगे हम यहाँ पर देखते हैं कि बुराई पापियों के पीछे पड़ती है, परंतु धर्मियों को अच्छा फल मिलता है। पापी जो लोग हैं जिनके मन के अंदर हर वक्त बुराई पाई जाती है और इसीलिए उनके पीछे बुराई पड़ जाती है, परंतु धर्मियों को अच्छा फल मिलता है। जो धर्मी मनुष्य है, धर्म के कामों करता है, लोगों की सेवा करता है या प्रभु के वचन को वो ज़्यादा महत्व देता है, और इसलिए प्रभु उसे अच्छा फलवंत मनुष्य बनाता है, क्योंकि उसका भरोसा परमेश्वर पर रहता है और उनका मन जो है वो अच्छी चीज़ों से भरा हुआ रहता है। आगे हम पढ़ते हैं कि भला मनुष्य अपने नाती पोतों के लिए संपत्ति छोड़ जाता है, परंतु पापी की संपत्ति धर्मी के लिए रखी जाती है। भला मनुष्य जो है अपने परिवार के लिए वो चिंता करता है, अपने बच्चों के लिए, अपने बेटे बेटियों के लिए, उनके भविष्य के लिए उनके चिंता होती है, इसीलिए वो परिश्रम करके अपने परिवार को स्थिर करता है और आने वालों पीढ़ी के लोगों के लिए, अपने पीढ़ी के बच्चों के लिए वो सारी संपत्ति को छोड़ जाता है, क्योंकि उनके मन के अंदर भलाई करने की इच्छा रहती है। आगे हम देखते हैं कि निर्बल लोगों को खेती बाड़ी से बहुत भोजन वस्तु मिलती है, परंतु ऐसे लोग भी हैं जो अन्याय के कारण मिट जाते हैं। जो लोग खेती बाड़ी करते हैं ऐसे लोग जो भरोसा प्रभु पर रखते हैं, परमेश्वर पर, उसके वचन पर चलते हैं, उनके लिए अच्छे बहुत भोजन वस्तु मिलती है, उनकी कोई कमी घटी नहीं रहती है। क्योंकि जो प्रभु पर प्रेम रखने वाले लोगों के लिए कोई भी अच्छी चीज़ें प्रभु नहीं रख रख छोड़ता, हर चीज़ प्रभु उन्हें देता है। लेकिन ऐसे लोग भी जो अन्याय के कारण मिट जाते हैं, जो अन्याय करता है उनका अंत जल्दी आ जाता है। आगे हम एक महत्वपूर्ण चीज को हम यहाँ पर पढ़ते हैं, जो बेटे पर छड़ी नहीं चलाता वह उसका बैरी है, परंतु जो उससे प्रेम रखता वह यत्न से उसको शिक्षा देता है। जो पिता अपने बेटे पर छड़ी नहीं चलाता वो उसका बैरी है, ऐसा लिखा है। इसीलिए पिता का जो सच्चा प्रेम जो है, जो इसके द्वारा हमें दिखाई देता है, जो उससे प्रेम रखता है वो यत्न से उसे शिक्षा देता है। जो प्रेमी पिता जो है वो अपने बेटे पर छड़ी चलाता है तो उनका प्रतिफल यह है कि वो उनका प्रेम करने वाला पिता जाना जाता है। इस बात को समझने के लिए हम इब्रानियों की पत्री उसका बारहवां अध्याय और उसके सात से लेकर ग्यारह आयत में हम पढ़ते हैं कि जो पिता अपने बेटे पर ताड़ना देता है या उन पर छड़ी चलाता है तो वो एक अच्छा पिता के रूप में यहाँ पर दिखाई देता है। और इसीलिए नौवीं आयत में हम पढ़ते हैं कि फिर जबकि हमारे शारीरिक पिता भी हमारी ताड़ना किया करते थे और हमने उसको आदर किया, तो क्या आत्माओं के पिता और भी आदि न रहे जिससे हम जीवित रहें। शारीरिक पिता जो हमें ताड़ना किया करते थे उसका हम आदर करते थे और उसका फलस्वरूप हम जीवन को पाते थे, और इसीलिए हमें हमारे भविष्य के हम अच्छी बातों को हम देख सकते थे। इसीलिए हम यहाँ पर कुछ आत्मिक चीज़ों को भी हम पढ़ते हैं। आठवीं आयत में लिखा है, यदि वह ताड़ना जिसके भागी सब होते हैं तुम्हारी नहीं हुई तो तुम पुत्र नहीं पर व्यभिचार की संतान ठहरे। यहाँ एक कटु शब्द परमेश्वर यूज करता है, वह यह है कि जिससे परमेश्वर ताड़ना देता है, जिसके भागी अगर हम नहीं होते तो हम उसके पुत्र नहीं ठहरते, परंतु व्यभिचार की संतान ठहरते हैं। और यह सच बात है, यह सच्चाई है कि जिस ताड़ना को हम भागी नहीं होते तो हम पुत्र नहीं ठहरते, क्योंकि पिता जिस बेटे पर, जिस पुत्र पर ताड़ना करता है, वो भलाई ही के लिए करता है। वर्तमान समय में तो जो ताड़ना हमें मिलती है वो आनंद की नहीं लगती, वो शोक की बात दिखाई पड़ती थी। फिर भी जब उसके हम सहते हैं तो हम पक्के हो जाते हैं, बाद में हमें चैन के साथ धर्म का प्रतिफल मिलता है। इसका मतलब ये कि जब पिता अपने बेटे पर ताड़ना करता है, अपनी छड़ी को चलाता है, तो वो हमारे भलाई ही के कारण हम पर छड़ी को वो उठाता है, ताकि हम चैन के साथ धर्म का प्रतिफल को हम पाए, हम अनंत जीवन को पाए, हम ना, हमारा आत्मा नाश ना हो जाए, हम नरक में न जाए, लेकिन हम प्रभु के राज्य के भागी होए, उनके राज्य के हम भागीदार बन सके। इसलिए कभी-कभी परमेश्वर हम पर अपनी छड़ी को उठाता है, हमें ताड़ना देता है, और जब हम उस ताड़ना को हम सह लेते हैं और पिता का आदर करते हैं तो हम चैन के साथ धर्म का प्रतिफल को हम पाते हैं, हम अनंत जीवन को आपको हम पाते हैं। यहाँ पर लिखा है कि ऐसा कौन सा पिता है जिस पर, पुत्र पर वो ताड़ना ताड़ना नहीं करता। ऐसा कोई पिता नहीं जो अपना पुत्र को ताड़ना नहीं देता, क्योंकि उनके भविष्य के लिए वो चिंता करता है। तो प्रियो, इसलिए दाऊद भी भजन संहिता तेईस और उसके चार आयत में वो कहता है कि तेरे सोटे और तेरे लाठी से मुझे शांति मिलती है, तेरे सोटे और तेरी लाठी से मुझे शांति मिलती है। और इसीलिए परमेश्वर का ज्ञान हमें सिखाता है कि परमेश्वर जिसे प्रेम करता है उसे वो ताड़ना भी करता है और वो हमारी भलाई के लिए होता है। और यहाँ पर नीति वचन चौदह चौदहवें अध्याय की पहली आयत से हम आगे पढ़ते हैं, वहां पर लिखा है, हर बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है, पर मूढ़ स्त्री अपने ही हाथों से ढा देती है। बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है, क्योंकि परमेश्वर का ज्ञान उनके अंदर कार्य करता है। वो अपने परिवार की सुधि लेती है, अपने बच्चों की संभाल करती है, अपने पति के बारे में वो सोचती है, उनके खाने के इंतजाम करती है। वो सुबह जल्दी उठकर सभी लोगों को वो काम को बांटती हैं, सभी लोगों के खाने की चिंता करती हैं, अच्छा व्यापार के लिए वो चिंता करती हैं, उनके कपड़ों के लिए वो चिंता करती हैं, हर एक परिवार के सदस्य पर उसकी नज़र रहती है। और इसीलिए नीति वचन इकतीस और दस आयत से हम एक आदर्श पत्नी के बारे में, आदर्श स्त्री के बारे में हम पढ़ते हैं कि एक आदर्श स्त्री के जो लक्षण हैं, जो उनके गुण हैं, उन गुणों की चर्चा वहां पर हम देखते हैं। और इसी इकतीस और सत्ताईस आयत में हम पढ़ते हैं कि एक आदर्श स्त्री वह अपने घराने के चाल चलन को ध्यान से देखती है और अपनी रोटी बिना परिश्रम नहीं खाती। अपने परिवारजनों की वो देखभाल करती है और इसीलिए उनका घर स्थिर रहता है। यहाँ पर इस हम आगे हम पढ़ते हैं कि एक गर्विष्ठ मनुष्य, एक मूर्ख मनुष्य जिनके मुँह के अंदर गर्व या अभिमान रहता है, उसका अंकुर रहता है, परंतु बुद्धिमान लोग अपने वचनों के द्वारा रक्षा पाते हैं। परमेश्वर गर्व करने वाले या अभिमान करने वाले के सम्मुख खड़ा रहता है, उनके सामना करता है, परंतु जो नम्र जन है, बुद्धिमान लोग हैं, उनको प्रभु मदद करता है। और चौदह और उसके चार आयत में हम एक बहुमूल्य चीज को हम पढ़ते हैं, जहाँ बेल नहीं वहाँ गौशाला स्वच्छ तो रहती है, परंतु बेल के बल से अनाज की बढ़ती होती है। जहाँ बेल नहीं वहाँ गौशाला स्वच्छ तो रहती है। हाँ प्रियो, बेल एक ऐसा प्राणी है जिसके द्वारा मनुष्य खेती करता है या जिनके उपयोग से मनुष्य जो है वो सामान को एक द, एक जगह से दूसरे जगह ले जाता है। वो मतलब कि ट्रांसपोर्टेशन का काम उनके द्वारा किया जाता है। मतलब एक बैल ऐसा प्राणी है जो मह परिश्रम करने वाला या अपने मालिक को अच्छा फल देने वाला एक प्राणी है। यहाँ गौशाला को हम जब वहाँ देखते हैं कि अगर बेल नहीं तो गौशाला स्वच्छ ही रहेगी, क्योंकि वहाँ कोई चीज अस्त व्यस्त या कोई चीज गंदी नहीं रहेगी। लेकिन अगर बेल नहीं रहने से कारण गौशाला या उसके मालिक को जो नुकसान होता है वो काफी ज्यादा होता है। गौशाला के कलीसिया के रूप में हम देख सकते हैं, जहां पर परिश्रम करने वाले लोग नहीं रहेंगे, कलीसिया में प्रार्थना करने वाले लोग नहीं रहेंगे, कलीसिया में एक दूसरे की मदद करने वाले लोग नहीं रहेंगे या एक दूसरे का भार उठाने वाले लोग नहीं रहेंगे, तो जो गौशाला जो है, जो कलीसिया जो है, वो बाहर से अच्छी दिखेगी, क्योंकि उसके अंदर कोई मनुष्य आता जाता नहीं रहता, वो बाहर से अच्छी दिखेगी या उसका डेकोरेशन से उसका अच्छी तरह से हम दिखा सकते हैं, लेकिन उसके अंदर काम करने वाले विश्वासी लोग नहीं रहेंगे तो कलीसिया को ज़्यादा फल नहीं पा सकती और वहाँ पर कोई अच्छी उपज नहीं देख सकते हैं, क्योंकि बेल नहीं है, काम करने वाले लोग नहीं हैं, तो अच्छी उपज को हम खेत में नहीं देख सकते हैं या अच्छे प्रतिफल को हम नहीं पा सकते।
बैल के बल से अनाज की बढ़ती होती है। उनका जो बल है, बैल जो परिश्रम करने वाला प्राणी है, उनके बल से जो मालिक है, जो किसान है, वो अच्छी उपज को पा सकता है, ले सकता है। लेकिन अगर बैल नहीं रहेंगे तो उनको प्रतिफल नहीं मिलेगा। इसीलिए अगर कलीसिया को जब हम देखते हैं, वहाँ पर अगर काम करने वाले विश्वासी अगर नहीं रहेंगे तो कलीसिया की बढ़ोतरी नहीं हो सकती। वहाँ पर अच्छी उपज को हम नहीं दे सकते, चाहे वह कितनी भी सुंदर हो, चर्च चाहे कितनी भी सुंदर दिखती हो या उसकी सजावट कैसी भी सुंदर क्यों न हो, लेकिन अगर वहाँ पर मेहनत करने वाले विश्वासी जन नहीं रहेंगे, प्रभु के दास लोग नहीं रहेंगे, परिश्रम करने वाले नहीं रहेंगे, प्रार्थना करने वाले लोग नहीं रहेंगे, शिक्षा देने वाले लोग नहीं रहेंगे, तो कलीसिया उन्नति नहीं पा सकती और अच्छा फल नहीं पा सकते। इसलिए जब इन वचनों को जब हम पढ़ते हैं तो हम काफ़ी चीज़ों को हम देख सकते हैं, काफ़ी ज्ञान को हम प्राप्त कर सकते हैं, हम बुद्धिमान बन सकते हैं, अपने घरों को स्थिर रह सकते हैं, बना सकते हैं। तो इन वचनों को जब हम पढ़ते हैं, प्रभु हमारे मन की आँखें खोले और ज़्यादा से ज़्यादा उत्तम चीज़ों का हम इन वचनों के द्वारा हम पाए और इस वचनों के द्वारा प्रभु आप सभी को बहुत आयत से आशीषित करें। आमीन, आमीन।